हेलो दोस्तों, आप सब jackieshroff को तो जानते होंगे, जिनको जग्गू दादा के नाम से बॉलीवुड में जाना जाता है। आज मैं आपको बताऊंगा कि क्यों Daud Ibrahim ने एक ज़माने में jackieshroff को धमकी देने से साफ इनकार कर दिया था। jackieshroff Mumbai के रहने वाले थे। वे मुंबई के मालाबार हिल के रहने वाले थे। उनका ठिकाना चौल में था। जी हाँ दोस्तों, उनका नाम दादा वहीं से पड़ा। jackieshroff अपने समय में लड़ाई झगड़े से कभी पीछे हटने वाले नहीं थे। यूं मान लीजिए कि वे बहुत बड़े निडर थे। मालाबार हिल में उनका नाम का सिक्का अच्छा चलता था। आज भी बॉलीवुड इंडस्ट्रीज में सभी लोग और सभी एक्टर उनको पूरी इज्जत देते हैं। दोस्तों, जब फिल्म प्रोड्यूसर या फिल्म हीरो को कोई प्रॉब्लम होती थी तो वो अंडरवर्ल्ड डॉन की मदद लेते थे और उनको हफ्ता पहुंचाया करते थे। दोस्तों, कई साल पहले jackieshroff एक फिल्म में काम कर रहे थे और उस फिल्म में समीर और हनीफ प्रोड्यूस कर रहे थे, लेकिन ज़्यादा फिल्मों की वजह से jackieshroff उसकी फिल्म को टाइम नहीं दे पा रहे थे। दोस्तों, प्रोड्यूसर ने jackieshroff को बड़ा समझाया, लेकिन उन्होंने साफ मना कर दिया। जब उनके पास टाइम होगा तब इस फिल्म को करेंगे। फिर इस फिल्म के प्रोड्यूसर समीर और हनीफ ने दाऊद की हेल्प लेना ज़रूरी समझा और उन्होंने सारी बात दाऊद को बताई। जब दाऊद ने jackieshroff दादा का नाम सुना तो दाऊद ने प्रोड्यूसर को कहा, जैकी मेरे बड़े भाई जैसे हैं और मैं उनको तब से जानता हूं जब वो तीन पत्ती सिंगल पर रहा करते थे और मैं उनकी बड़ी इज्जत करता हूं। दाऊद ने यह भी कहा कि आप मुझे कितना मर्जी पैसे का ऑफर दे दो, ऐसा मैं कभी नहीं कर सकता। तो दोस्तों, फिल्म के प्रोड्यूसर ने jackieshroff पर छोड़ दिया। तब दादा को टाइम मिला जब जाकर ये फिल्म शूट हुई। तो दोस्तों, यह बातचीत थी ये तीनों के बीच में हुई, जो दाऊद, jackieshroff और प्रोड्यूसर के बीच में हुई थी। तो दोस्तों, ऐसी नई नई अपडेट न्यूज़ हम आपके लिए लाते रहेंगे। धन्यवाद।